इस बार बीजेपी हारेगी और गड़वन्दन का जो प्रतियासी हो जीता है तो रहा असान होगी उपकंड्रीट को प्रतियासी जोड लेकाएगी जैसे हमें मिल रहे हैं संकेत वो जोड लेकाएगी अगर बहुजन समाज प्रतियासी यहाँ फार दिया तो डेफनेट जो है वीजेपी के कंडिडेट की रहा बहुत आसान हो जाएगी और रही बात जो विपक्ष की है विपक्ष के लिए इस समय बटे रहात लगी है कि यह सीट विपक्ष यह मान के चल रही है कि हम हर हालत में जीतेंगे ताकि हम भाजपगों एक आई ना दिखा स संदीप सेनी आप देखने हैं यूपी तक आज मुझा फनकर जनपत की खतोली उस विदान सबाशेट पर हम मौजूद है जहां पर आने वाले समय में उक्षुनाव होने वाला है बीजेपी विदाय विक्रम सेनी की विदाय की यहां से अब समाव तो चुकी है और चुनाव कि जनता क्या सोचती है और क्या समीकरण यहां के बन रहे हैं उसी को जानने के लिए यहां के इस्तानिय पत्रगार लोग हमारे साथ हैं उनी से बात करेंगे यहां कि अब क्या लगता है क्या रवात हुआ हुए उसमें और रुक ब़हत बड़ा फरक है चुनाव जब स्टा के साथ चुनाव लड़ता है और जो भाजपा का प्रतियाशी है उसका सरकार में कोई हिस्सेदारी नहीं है लेकिन जो भाजपा का प्रतियाशी है उसकी उम्मीद भी हो सकती है कि यह सीट विपक्स यह मान के चल रही है कि हम हर हालत में जीतेंगे ताकि हम भाजपा को एक आइना दिखा सके और भाजपा के लिए इज़त का सवाल है कि यह सीट बचानी क्यूंकि दो बार से लगातार भाजपा भी दाय करा है इस सीट पर और इस बार उप्चुनाव में भाजपा हर्ती है परदेश में सरकार होते हुए तो बाजपा के लिए बढ़ा नुक्सान हो गया लगता है इसमें आप कहना है कि विपक्स के लिए यह इस टैम बहुत ही ज़रूरी हो गई है तो इसे माहूल में आपको क्या लगता है कि गटबंदन से किसके सिंबल पर यह गटबंदन पर चुना हुआ सपा का सिंबल पर चुना हुआ तब भी रालोट का गड़ है हमारा जिला पहले लगातार दो बार राजपाल पालिया करें लिए थी से लिए विदाहक रहें वहार गए थे तो रूच्छी रुच चुना हो जिते हैं और इस बार भी अगर लेकिन इतिवाग कि विराइव के चली गई उन्हें सजा मिलने के बाद में लेकिन क्या लगता है कि इस कंडिशन में यहां से बीजेपी जो है वह वह किसी से और कि तरफ बात करेंगे मिलें को भी क्रिम साहनी ने पहले चुनाव जीता था वह बाब लेकिन वह बाव ay फिर विरौत करें तो वोट देने के लिए वोट देने के लिए पर आना पड़ा भाषप लिए और में रही तो प्रतिया यह आएगा कितना मजबूत होगा क्या जाना पेचाना जन्ता का चेहरा होगा उससे आप से पब्लिक अपना दुज्यान तैय करेगी क्या वोट दे या ना दे जी आपका नाम क्या है आप यह दावा कर रहे हैं कि बीजेपी यहां से इस बार चुटाओं नहीं जीत पाएगी ऐसा है बाजपाईयों ने जितने बीज वो रखेना यहां वो सारे काटने पड़ेंगे ने बस इतना ही करना और अगर बात करें कि गटमंदन यहां से चुनाओ लड़ेगा मुसलिम जाट यह गटमंदन का वोट बैंक है यहां पर तो इसमें अब की बार क्या लगता है सिंबल किसे मिलना चाहिए और किसे मिल दखता है ने सिंबल भले पार्टी गटमंदन की बात है पर यहां रालोध का है कंडिडेट आएगा कोई भी है कोन से अकबार से आप मतलब पत्र अन्या से नहीं आएगा कोई लिए उसके परिवार से कोई यह नहीं उसके बावजूद भी जिट नहीं निकाल पाएगी हां जी आपका नाम क्या है और में में मुकाब्ला तो भाजपा सपारालोध कडबंदन का है कूंकि कोई कांगरेस ने पिछली बार गोराव भाटी को खड़ा किया था वह बाहर के थे और अचानक आए इस बाहर भी कोई नहीं है खास बसपा जो है अपना उप्चुनाओं में प्रत्याशी उतारती नहीं है तो मेल मुकाबला तो सपारालोध और भासपा गई है और जब जाना पैचाना चाहरा है या पूंत हैं लेकिन अगर इस ऊपाइल अब तो बैकटिशन उनका तो हम लड़ती नहीं है आज भी उनका बयान है कि उप्तिलाओं में लड़ते ही नहीं है अब हम उप्तिलाओं में लड़ रहे हैं बहुत सारे मुद्धे पब्लिक के हैं महंगाई के हैं अगर यह हावी रहे तो थोड़ी मुश्किल होगी और अगर अगर वही रहा तो रहा सान होगी कंड्रीट करता ही नहीं है मुख्य मंतरी यह होगी ना अध्य दिराथ है प्रदान मंतरी ने रेंद मोदी जिये हैं तो चेहरा तो उन ही गई है क्योंकि हम से नहीं नहीं हारे थे जिते थे एक चीज और पूछना चाहूंगा यहां पर गट जालोग कहीं मिलना है इसका ऐसे में क्या लग रहा है आप मुझा इसमें कोई शक नहीं है जाट गिरा समाज और मुसलिम समाज तो अक्सिर्यात में बहुत अच्छी तादाद में जायों गटबंदन के साथ ही जाएं कि लाने कि उनकी रहा आसान रह सकती है जाए जाए जाएगी जो है इनके सिर से ताद चीना है और पहले के मुकाबले मिस्तिती मजबूत भी है तो इस ती बहुत बिकेटर है मतले मकाबला बहुत दिचस्प होगा कहड़ा होगा ऐसाली है बहुत के लिए प्रतिश्टा का सवाल है पार्टियों के लिए बी और दिचस्पी ज कर लख है कौन विधान सावे जाता है अगर मुझे लग रहा है कि बाहुजन समाज पालटी अपना प्रतियासी जोड लेकाएगी अगर बाहुजन समाज पालटी ने अपना प्रतियासी यहां फार दिया तो डेफनेट जो है बीजेपी के कंडिडेट की रहा बहुत आसान हो जाएगी और वो जीत की तरफ बिल्कुल बढ़ेने इसमें कोई दोराय नहीं है और अगर उन्होंने का प्रतियासी नहीं आता है तो ऐस में जो है बहुत बढ़िया चुना होगा दोनों में काटेगी टक्कर रहेगी कुछ नहीं कहा जा सकता अभी तक किसी भी पारटी ने अपने कोई प्रतियासी बोश्ट नहीं किया है बाकी बाद में देखते हैं कि प्रतियासी कौन-कौन आते हैं मैतान में विलाल जो है यह कि दिन वे एक रेली को भी सब यहां पर समोधित करें तो क्या लगता है कि अब डेरा डालकर यहां पर जैन जी एक तरीके से अपनी पर्तिष्टा को बुराने की कोफिस करें बिल्कुल मैं समझता हूं कि अभी हाली में जो कल के दिन यानि के मंगलवार को यहां पूरी राष यह मान के चल लाओं कि इतनी रहा राष्टे लोगदल की आसान नहीं रहेगी जितनी वह समझ रहे हैं बड़ी महनद करनी पड़ेगी इस सिट अलाकि राष्टे लोगदल पहले भी सिट से जीता है और यहां राष्टे लोगदल का ही दब-बार रहा है मगर बीच में जो ह प्रश्टे लोग दल के लिए विजेपी की बात करें तो क्या देखते हैं विजेपी किस कंडिडेट को किस महावल के समय यहां पर जहां से खड़ा करना चाहेगी क्योंकि विद्रम सैनी जी की तरब आया कास लगा जारे हैं कि उनके पत्ली संभवतां यहां से खड़ी हो सकत से जीते थे उनके पड़ती लोगों में काफी नाराजगी देखने को मिली थी मगर फिर बाद में मैंनेज हो गया था और उन्होंने चुनाव जीत भी लिया था और अच्छी जो नेरंदर मोदी जी उनको चाते हैं और प्रदेश में योगी जी को चाते हैं कहीं ऐसा ना हो कि हमारी एक सीट कम रह जाया और उससे सरकार हमारी ना बन पाए जिस तरह के समीगर्ण भूम रहते और चल रहते तो उस समय वोट लोगों ने इस करके वोट दे दिया था उ कुछ भी हो सकता है जो पहली चुनाओं के आपने बात करी है उसके लिए हम क्या कहीं कि जो दोनों चुनाओं इकरम सहनी ने यहां से जीते हैं 2017-2022 का क्या वो पालिटी के नाम पर उन्हों ने चुनाओं जीते हैं क्योंकि सबसे अच्छी जीत उन्हें पूरी जन्बत की फिरान साबाओं में उन्हें हासिल हुई थी दोनों चुनाओं में जाविर उनका अपना भी उसमें जो दाए । ने ऐसा नहीं है उन्होंने देके 2013-2023 के बाद से कि जब वह चुनाओं में आए थे तो वो तो वह सीजने तो जो भी जैपि का है उसी के कि सरकार बनाने के लिए और बीजेपी की सरकार परदेशन बनाने के लिए जंता ने उनको वोट करा है अभी भी मैं समझ रहा हूं कि नाराजगी लोगों के अंदर है और बाकी आगे आने वाला चुनाओ बताएं एक सवाल और मैं आप से जानना चाहूंगा क्या आपको लग लग नहीं रहा है क्योंकि यहां पर राष्टे लोग दल का संभावत कंडिडेट होगा समाजवादी पालिटिकर ना था ना इस बार रहेगा मुझे जहां तक लग रहा है और चुकि जैन जीने संकेत दे दिया है यहां पंदर तारिक में वो रोड शो करेंगे तो लग रह इसके उप्चुनाओं में जो अभी हुए हैं उसमें सपा के सिंबल से यहां पर लडाए जा रहा है क्या कहीं नहीं लग रहा मुझे कि मुस्लिम कटेगा क्योंकि मुस्लिम अधिकतर तादाद में प्रट बंदन के साथ नजर आ रहा है हम लोग उसे बात करते हैं वाच्छ अगर मैं फिर भी यह कहूंगा कि अगर बहुजन समाज पालिटी ने कुई किसी मुस्लिम मजबूत चेहरा लाके खड़ा कर दिया तो फिर राष्टे लोग दल को भारी दिक्कत पता हो जाए तो सुना यहां के पत्रगारों का समीगरन क्या है चुनाओं यह चुनाओं जो उप्चुनाओं में बस्ता भी मैंदान में आ जाती है तो बीजेपी की रहां और आसान हो जाएगी संदीप सेनी यूपी तक झाल